हाय फ्रेंड्स, मैं अभिषेक और अपने चैनल Abhishek Tutorials में आपका स्वागत करता हूं। आज हम देखेंगे कि AKTU यूनिवर्सिटी के ERP का password कैसे चेंज किया जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने ब्राउज़र ओपन करेंगे, चाहे मोबाइल हो या लैपटॉप या पीसी, और उसमें सर्च करेंगे E R P dot A K T U dot A C dot in और सर्च कर लेंगे, या मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो ऊपर आप यूज़र आईडी डालेंगे और नीचे password डालेंगे। और अगर आप यूज़र आईडी जानते हैं, password नहीं जानते हैं, तो मैंने इसके लिए एक वीडियो बना दिया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप वहां से जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो यूज़र आईडी हम, अ, फिल कर ले रहे हैं, क्योंकि AKTU में पढ़ने वाले सभी बच्चों का यूज़र आईडी उनका रोल नंबर ही होता है स्टूडेंट का, तो वो अपना यहाँ यूज़र आईडी डालेंगे। और फिर अगर वो अपना password जानते हैं तो password से लॉगिन करेंगे और फिर I am not robot पर टिक करके लॉगिन कर लेंगे। तो फिर ये हमारे सामने कुछ ऐसा खुला, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिट password का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा ऑप्शन खुलेगा। फिर आप विकल्प सेलेक्ट करेंगे, password change kareं और, आ, प्रोसीड फीचर्स या आगे बढ़ें पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा खुलेगा। ऊपर आपकी यूज़र आईडी होगी और फिर आप उन ऊपर जो आपकी यूज़र आईडी होगी वो फिल करना, वो ऑटोमेटिक रहेगा। फिर आपको यहाँ पर पुराना password डाला है जो आपने लॉगिन जिससे किया था, और फिर इसके बाद यहाँ पर आप न्यू password 8 अंक का कोई भी डाल सकते हैं। तो हम फिल कर ले रहे हैं। और फिर दोबारा नीचे हम फिर वही जो न्यू password डालें उसे कंफर्म करने के लिए दोबारा फिर डाल दे रहे हैं, और डालने के बाद चेंज password पर क्लिक कर दे रहे हैं। तो हमारे सामने ये ऑप्शन आ गया कि आपका password सफलतापूर्वक अपडेट कर दिया गया। हमारा न्यू password हो गया, पुराना password हट गया है। तो फिर इसके बाद आप यहाँ से चाहें तो डैशबोर्ड पर भी अपने जा सकते हैं, या फिर आप यहाँ से लॉग आउट कर दें अपनी आईडी। तो I hope कि आप समझ गए होंगे कि ERP login में password कैसे चेंज किया जाता है। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thanks for watching this video.